वेलकम टू सपनो का रही से हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनो का रही से पे स्वागत करते हैं आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर भेडिया देखना या भेडिये की आवाज का सुनना अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखे कि वो भेडिये को देखता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अपनी रियल लाइफ के अंदर अपने दुश्मनों को अपनी अपोजिट साइड को अपनी अपोजिशन साइड को देखेगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर ये देखे कि उसने भेडिया देखा है तो इसका मतलब शुब भी माना जाता है और अशुब भी यानि अगर कोई ये देखे कि वो भेडिये के उपर बैठा है या भेडिया उसकी बात मानता है तो ये सपना देखने वाले के लिए शुब है और अगर भेडिया उससे जगडा करता है लड़ता है तो ये अशुब माना जाता है और अगर कोई वेक्ती सपने में देखे कि भेडिया उसको आवाज देता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर अपने दुश्मनों पर विजे पाएगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर ये देखे कि उसे भेडिये के बच्चे ने पुकारा है बुलाया है तो इसका मतलब है कि जो सपना देखने वाला है उसके बच्चों को अपने दुश्मन के बच्चों से कोई लौस कोई नुक्सान पहुंचेगा और इसी तरह अगर कोई विक्ती सपने में ये देखे कि भेडिया उससे कोई चीज छीन कर ले गया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो अपने दुश्मनों की वज़ा से लॉस पाएगा और अगर कोई देखे कि उसने भेडिये से कोई चीज छीनी है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला अपने दुश्मनों पर विज़े पाएगा और अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखे कि वो भेडिये के साथ जगडा करता है लड़ाई करता है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला आने वाले समय पर अपने दुश्मनों के साथ जगडा करेगा मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ